दोस्तों YouTube पे काफी ऐसे चैनल है जो TikTok के वीडियोज को अपलोड करते हैं और वो चैनल मोनेटाइज है तो एक भाई का मेरे वीडियोज पे कॉमेंट था कि क्या भाई हम YouTube पे TikTok के वीडियोज को अपलोड करके और अपने चैनल को मोनेटाइज करके पैसे कमा सकते हैं क्योंकि YouTube पे ऐसे आपको बहुत सारे चैनल बिल जाएंगे जिस पर TikTok के वीडियोज अपलोड होते हैं और वो चैनल पे advertisement YouTube के तरफ से दिखाया जाता है और दोस्तों जो TikTok के वीडियोज होते हैं वो बहुत जल्दी viral हो जाते हैं और उस पर millions के जो एसो views आते हैं और वो चैनल जो है बहुत जल्दी grow कर जाता है तो ऐसी एक भाई का जो है तो बहुत सारी questions है TikTok के वीडियोज को YouTube पे अपलोड करके पैसे कमाने के तरीके के लिए और इसके लिए भी कि क्या हम TikTok की वीडियोज को YouTube चैनल पे अपलोड करके चैनल को grow करके और उसके बाद अपना content डालकर चैनल को monetize कर सकते हैं या नहीं ऐसे ही बहुत सारे questions पूछे हैं जो सारे questions का आपको इस वीडियो में reply मिल जाएगा और आपके मन में जीतने भी questions है वो सारे questions आप comment में भी पूछ सकते हैं वैसे आपके जितने भी मन में confusion होगा वो सारे इस वीडियो में solve हो जाएगा तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पर दोस्तों मैं आपसे छोटा सा request कर लूँ कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को अभी subscribe करके वीडियो को like कर दिजिए क्योंकि वीडियो को like करना आप लोग भूल जाते हैं तो आप लोग से request है कि वीडियो को like कर दिजिए तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं थो दोस्तों जैसे कि मैंने बताए कि बहुत सारे चैनल जो है वह monetize है तो मैं आपको बतादू कि यूटूब पर क्या है ना कि बहुत ऐसे चैनल है जो टिक टोक के वीडियो को हर मतला किसी किसी चीज का वीडियो को upload कर देते और वो channel monetize है तो मैं आपको बता दू कि ऐसा करना चाहिए या नहीं चाहिए तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि ऐसा आप बिलकुल भी मत कहिजिएगा क्योंकि वो जो चैनल है वो चैनल पहले का मोनेटाइज चैनल होता है यानि कि इस टाम यह रूल नहीं था कि 1000 सब्सक्राबर और 4000 गंटे का वास्टाइम होना होगा वो चैनल मोनेटाइज है और अभी यह वीडियो को अपलोड कर रहे हैं आपको पता होगा कि यूटूब के कुछ दिन पहले एक अपडेट आया था जिसमें यूटूब यह बोला था कि अगर आपके चैनल पे मोनेटाइजेशन ओफ है और फालतू के वीडियोज अगर आप अपलोड करते हैं या वीडियोज अपलोड करना छोड़ देते हैं कई महीने कई सालों तक तो आपका वो चैनल पे सारे वीडियोज को या इस चैनल को डिलीट कर सकता है żenia क्योंकि J неё true per ग्याना पर्षिजए के लिए प्रक्सक्राइब करते हैं जैसे की वेबसाइट के लिए होस्टिंग होना जरूरत जरूरी होता यह बीडियो को अपलोड करने क्रें आपने सर्वत जरूरी होता है इस पर TikTok के वीडियोज अपलोड होते हैं या फालतू के वीडियोज अपलोड होते हैं वो चैनल पर जल्दी ग्रो नहीं करेगा और वो चैनल पर अगर आप एक्टिव नहीं रहते हैं तो वो बंद कर देगा तो यहां पर मैं आपको यह बोलूँगा कि अगर आपके मन में य यह आता है कि चैनल पे चैनल बना लूँ और इसमें टिक्टो के वीडियो अपलोड कर दूँ और चैनल को ग्रोग करूँ जिसका भी वो डायलोग होगा उसको पैसे मिलेंगे यूट्यूब के तरफ से अगर उसका चैनल होगा तो में जो ओनर होगा वो जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दू कि कोई भी एक टिक्टो के वीडियो अगर आप अपने चैनल पे अपलोड करते हैं तो कडिव एक दो मिनिट की सारे वीडियो को मिला कर बना कर अपलोड किजिएगा उसमें काफी सारे में म्यूजिक होते हैं आपको ऐसा लगता है कि यूटूब पे बहुत सारे जो वीडियो अपलोड आते हैं वो पैसे कमाते हैं तो मैं आपको बता दू कि वो पैसे बिलकुल भी नहीं कमाते हैं कि मेरे कॉंटेक्ट में भी बहुत ऐसे लोग है जो का चैनल मोनेटाइज है और वो टिक टो के वीडियो अपलोड करते हैं तो मैंने उनसे पूछा भी कि भाई क्या पैसे कमाते हो तो वह बोला कि नहीं भाई पैसे नहीं अर्णिंग होता है क्योंकि अगर वो 100 वीडियो अपलोड करते हैं टिक टो का तो उसमें से 70 वीडियो से 80 वीडियो में कॉपी राइट क्लेम आ जाता है और कॉपी राइट क्लेम और कॉपी राइट जो स्ट्राइक यह दोनों दो चीज होते हैं copyright claim में क्या होगा claim देदेगा कोई company वाला कि ये song मेरा है और इस वीडियो पे जितने भी advertisement आएंगे वो सारे पैसे मैं कमाऊंगा और copyright strike में क्या होता है कि अगर तीन strike आएगा तो आपका channel बंद हो जाएगा दिलीट हो जाएगा तो मैं आपको ये बोलूँगा कि TikTok के वीडियो को अपने channel पे मत upload कीजिएगा एक भाई है जिन्होंने मेरे पिछले वीडियो पे कुछ वीडियो पे comment किया था कि भाई मैं TikTok के वीडियो अपलोड करता हूँ और मेरा channel monetize भी हो गया उसके नीचे बहुत सारे भाई लोग जो इसे comment किया थे कि भाई ऐसा हुआ है क्या मैं भी करूँगा मैं भी करूँगा तो मैं आपको बता दूँ और वो भाई ये भी बोले हैं कि copyright आता है लेकिन मैं remove कर देता हूँ अब कैसे remove करते हैं वो तो मतलब कि वही जा नहीं कि तो मैं आपको ये बता दूँ कि गलत बता रहे हैं होगा तो मैं स्क्रीन पर दिखा दूँगा कॉमेंट्स का जिन्हों मैं उन भाई बोले हैं कि मेरा channel monetize हो गया TikTok के वीडियो अपलोड करता हूँ तो और उनमें जितने remove करना सिर्फ YouTube के हाथ में है या उनके हाथ में जो उसका main honor है तो मैं आपको बोलूँगा कि ये बिल्कुल भी आप मत किजिएगा दोस्तों दूसरा यहां पर यह भी confusion होता है बहुत भाई लोग यह भी बोलते हैं कि क्या भाई ये TikTok के एक channel बना लेते हैं जिस पर क्या करें होगा तो क्या channel monetize होगा तो मैं आपको बता दो कि channel monetize होगा पर जो वीडियो को आप upload करेंगे और जो वीडियो के watch time पहले से gain रहेंगे और उसके बाद वीडियो को delete कर देंगे तो वो सारे watch time भी delete हो जाएगा आपको सो तो करेगा कि इतना watch time आपके creator studio में analytics में है पर वो न नहीं रहेगा और उसके बाद जो वीडियो को upload किजिएगा वो सारे वीडियो का जो है जो आपका अपना content होगा वो सारे वीडियो का watch time जो है so YouTube count करेगा यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दू कि आपको ऐसा लगता होगा कि आपकी channel पे जो एक नया बनाएंगे TikTok के channel उसको grow करेंगे तो grow करने में जो subscriber gain होगा वो subscriber चैनल पे तो रहेंगे उसे वीडियो करते समय आपका original वीडियो पे जो वीडियो आएंगे उस पे जितने subscribers आएंगे वो count करेगा तभी आपके channel पे review वो देगा आपने देखा होगा कि बहुत ऐसे YouTube channel होते हैं जो मतलब कि सब क कुछ content डालते हैं पर उनका channel बहुत दिनों से review में रहता है और वो सोचते हैं कि यार चैनल पे तो सब्सक्राइबर हैं जितने वे content है वो मेरा content है तो channel monetize क्यों नहीं हो रहा है क्योंकि YouTube पे जो ऐसो background में जो होता है न वास्टाइम और सब्सक्राइबर जो रियल वीडियो पर होता है सिर्फ वही count करता है अगर आप बहुत सारी टिक्टो के वीडियो अपलोड करके डिलीट कर देंगे तो वह सारे वास्टाइम भी खतम हो जाएगा आपको फिर से वीडियो अपना upload करना होगा उसका वास्टाइम YouTube काउंट करेगा और जितने भी पुराने वीडि अपने YouTube चैनल पर मत upload कीजिए थोड़ा सा मेहनत कर लेजिए और जो बाल में आपने इनत कीजिएगा चैनल को ग्रो करने के बाद या ठीक्टो के वीडियो को डिलीट करने के बाद उससे अचाय के सुरू से वीडियो को स्टार्ट कीजिए खुद से बनाना और चैनल पर ज जरूर कमेट कर लेजिए गा और इन्स्टागराप पर फॉलो नहीं किये हैं तो इस्टागराप पर फॉलो करके वहां पर भी प्रसनल को भी कुश्टन्स पूस सकते हैं वीडियो को लाइक कर दिए मिलता है इक और नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए ख्याल